हेलो दोस्तों, जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि अभी unit digit चल रहा है। आपका जो ये यूट्यूब चैनल है Future Online Classes Sonpur, और इस पे हम लोग unit digit पे बात कर रहे हैं। पिछला जो आपका लेक्चर हुआ था वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस पे हुए थे। जो प्रीवियस जो भी कंपटीशन का एग्जामिनेशन हुए थे वहाँ से हम सिलेक्टिव क्वेश्चन लेकर आए थे और आपको हम बताए हुए थे कि क्वेश्चन किस किस तरह से एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, और मैंने जो आपको थ्योरी बताया उस पर ही डिपेंडेंट सारे क्वेश्चन थे। अप्रॉक्स मैंने आपको पंद्रह क्वेश्चन बताए हुए थे और जो भी थ्योरी है उसको हम बता दिए थे, और जो थ्योरी बताए थे उसी पे डिपेंडेंट क्वेश्चन हम बताए थे। कुछ थ्योरी unit digit में बच गया है, थोड़ा सा पावर वाला, पावर वाला कुछ आपको हम टाइप बताए हुए थे। आज कुछ उससे अलग पावर वाला बात होगा, फिर कुछ फैक्टोरियल पे बात होगी, क्योंकि आपको फैक्टोरियल आपको याद होगा, फैक्टोरियल हम आपको कहाँ कहाँ बताए थे, नंबर ऑफ जीरोज के बारे में बताए थे, फिर नंबर ऑफ फैक्टर के बारे में बताए थे, फिर आपको हम रिमाइंडर थ्योरम में भी आपको हम बताए हुए थे। और अब जरा सोचिए आज के भी क्लास में आपका फैक्टोरियल का यूज होगा। तो चलिए बिना देर करते हुए हम स्टार्ट करते हैं आगे का कंसेप्ट। फिर आज जो हम कंसेप्ट बताएंगे उस पर भी कुछ डिपेंडेंट क्वेश्चन हम आप लोग के लिए लेकर आएंगे, वैसा क्वेश्चन जो प्रीवियस एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं। ऐसा नहीं कि कहीं से क्वेश्चन उठाकर आपको हम दे दिए, तो वैसा भी क्वेश्चन हम आपको आज जो थ्योरी बताएंगे उस पर भी डिपेंडेंट क्वेश्चन बताएंगे। इसके पहले जितने भी थ्योरी बताए हैं उस पर भी डिपेंडेंट क्वेश्चन हम इसके जस्ट पहले वाले क्लास में हम बता चुके हैं। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं unit digit में कुछ आगे का बात। जैसा कि अगर हम पावर का बात करें तो पावर में हम आपको चार टाइप बता चुके हैं। कौन कौन टाइप याद होगा, जैसे अगर ऐसा क्वेश्चन दे दीजिए, याद होगा कि एक पर पावर एक आ जाए, दो पर पावर एक आ जाए, तीन पर पावर एक आ जाए, चार पर पावर एक आ जाए, इस तरह से आगे बढ़ते बढ़ते अगर हम पचास पे पावर एक आ जाए। अब ये आता कैसे है तो इसको भी हम बता देते हैं कि ये कैसे आया था। पिछले जो क्लास हुआ था, तो पिछला क्लास जो आपको सिलेक्टिव क्वेश्चन पे हुआ था, उसके पहले का क्लास में आपको एक हम ऐसा क्वेश्चन दिए थे। जैसे मैं यहाँ पे एक क्वेश्चन दे दूं, सपोज पांच दे दूं, ऐसा ही क्वेश्चन बताए थे, पांच नहीं हम दूसरा भी दे सकते हैं। मान लीजिए हम यहाँ पे मान लीजिए हम यहाँ पे क्वेश्चन दे दे पच्चीस, फिर यहाँ दो पर पावर पच्चीस, तीन पर पावर पच्चीस, इस तरह से डॉट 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 हम यहाँ पे दे दिए पचास पे पावर पच्चीस। तो आपको हम बताए हुए हैं सारे क्वेश्चन में कि जब भी आपको ज्यादा पावर दिखे तो उसमें हम लोग चार से डिवाइड करते हैं unit digit में। क्यों unit digit में चार से डिवाइड करते हैं? क्योंकि चार के बाद रिपीटेशन होता है, चार के बाद हर चार चार नंबर के बाद क्या होते हैं, रिपीटेड होते हैं। सिर्फ किसको छोड़कर, एक जीरो पांच छह को छोड़कर। आपको हम जीरो से लेकर नाइन डिजिट होता है, उसमें हम तीन तरह से डिजिट को बांटे थे, याद होगा। एक बार में बताए हुए थे एक जीरो पाँच छः का कंसेप्ट बताए हुए थे, इस कंसेप्ट का बात किए थे। फिर बात किए थे दो तीन सात और आठ वाला कंसेप्ट पे बात किए थे। फिर हमने बात किया था चार और नौ पे हम लोग बात किए थे। इतना सारा हम लोगों ने बात किया था, याद होगा तीन कैटेगरी में मैंने आपको इस unit digit का कंसेप्ट खत्म किया था और उसी कंसेप्ट के बाद हमने ऐसा क्वेश्चन बताया था। तो मैंने आपको बताया कि अगर इस तरह का क्वेश्चन हो तो हम लोग किससे डिवाइड करते हैं, चार से डिवाइड करते हैं। जब चार से डिवाइड कीजिएगा तो इसमें भी रिमाइंडर वन, इसमें भी वन, सब में वन बचेगा। और हम बताए थे कि अगर लगातार प्राकृत संख्या हो तो इसका formula n n plus one by two लगाते हैं। अगर ऐसा ही क्वेश्चन दो के फॉर्म में आ जाए, सब आपके पिछला वीडियो में बताया गया है। जो बच्चे इस चैनल पे अभी नए आए हैं या देखना स्टार्ट किए हैं, उनसे रिक्वेस्ट है कि इसको पढ़ने से पहले आप पहले का लेक्चर जरूर देखें। अगर आप पहले का लेक्चर नहीं देखते हैं तो ये समझ में नहीं आएगा। हाँ, जो बच्चे पहले से थोड़ा बहुत unit digit का कंसेप्ट जानते हैं उनको तो समझ में आएगा, लेकिन जो बच्चे अभी एकदम नए हैं, अभी पढ़ना स्टार्ट किए हैं, उनको ये दिक्कत करेगा। लेकिन आप पीछे का लेक्चर देखिएगा, सारी बात आपको समझ में आएगा। तो इसका हम फॉर्मूला बताए थे n n plus one, two n plus one by six, इसका कंसेप्ट बताए थे। फिर मैं आपको बताया था पावर तीन के लिए, याद होगा। फिर हम किस पे बात किए थे, पावर तीन के लिए। जब मान लीजिए पावर तीन के लिए बात बताए हुए थे तो इसका फॉर्मूला बताए थे n n plus one by two का होल स्क्वायर, इस फॉर्मूला पे बात किए थे। और एक हम बताए थे कि जब चार से डिवाइड करते हैं पूरा पूरा कट जाता है तो उसके लिए हमेशा हम चार देते हैं। तो इसके लिए हम बताए थे वन पे पावर फोर, टू पे पावर फोर, थ्री पे पावर फोर, डॉट डॉट डॉट, दस के मल्टीपल में तोड़ते हैं तो इसका unit digit कितना आता है, थ्री आता है। इतना कंसेप्ट पावर वाला हम बता दिए थे। बट आज पावर वाला में कुछ हम लोग आगे का बात करेंगे। जैसे हम यहाँ पे क्वेश्चन दे दे 200, मान लीजिए यहाँ पे सपोज हम यहाँ पे कुछ भी दे देते हैं, तैतीस देती है, और इस पे पावर, इस पे पावर हम मान लीजिए यहाँ पे बावन और यहाँ पे मान लीजिए पंचानवे दे दिए, इस तरह का क्वेश्चन दे दिए। या और पहले हम बावन नहीं देते हैं, दूसरा कुछ देते हैं। सपोज हम यहाँ तिरपन दे दिए और यहाँ पे पंचानवे दे दिए। इसमें आपको चार तरह के टाइप आते हैं। कितने तरह के टाइप आते हैं? चार तरह का। रिमाइंडर एक बचेगा, रिमाइंडर कितना बचेगा, एक बचेगा, या रिमाइंडर माइनस एक, माइनस एक वाला तीन हो जाएगा, या रिमाइंडर दो बचेगा, या रिमाइंडर जीरो। और जीरो का मतलब क्या होता है, चार। unit digit में जीरो का मतलब क्या होता है, चार। यह हम चार टाइप आज पावर का हम बताएंगे। जैसे पहला टाइप देखिए, इसका पूछेगा कि बताइए इसका unit digit क्या होगा।
इसका unit digit पूछेगा। तो इस तरह का क्वेश्चन आपको हम बताए हुए हैं, unit digit में नहीं, पहले के एक्सरसाइज में जब रिमाइंडर थ्योरम वगैरह बताए थे वहां पे। पावर किस तरह का आ जाए, जैसे हम यहाँ लिख दे तीन पे पावर दो और इस पे पावर तीन, फिर तीन पे पावर तीन दो, फिर तीन पे पावर यहाँ पे मान लीजिए दो होल पावर तीन दे देंगे और एक तीन पे पावर तीन और होल पावर दो देंगे। ये चारों का मतलब अलग अलग है, चारों का मतलब क्या है, अलग अलग। इसका मतलब ये हुआ कि तीन पे पावर दो और तीन है, यानी यहाँ पावर पे पावर है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, ये तीन पर पावर दो पर पावर तीन कितना हो जाएगा आठ, यहाँ तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा नौ, दो तिया कितना हो जाएगा छः, और यहाँ तीन दूना कितना हो जाएगा छः। तो इस तरह का भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आज हम इसी तरह का भी क्वेश्चन हम आपको बताएंगे unit digit में, घबराने वाली बात नहीं है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं और समझने का कोशिश करते हैं। चलिए मान लीजिए हम पहला एक टाइप ये दिए और इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो देखिए मेरे भाई, कभी भी कोई नंबर पे पावर पे पावर दे दे, पहले पावर को कम करेंगे, यानी पावर को खत्म करने का कोशिश करेंगे। जैसे यहाँ तिरपन पे पावर पंचानवे है, इसमें चार से डिवाइड कीजिए। अब चार से डिवाइड इसमें डिवाइड कीजिए, आई बात समझ में? चार से जब आप यहाँ पे डिवाइड कीजिएगा क्या मरतबे लगेगा, तेरह चौका बावन, कितना मरतबे लगेगा, तेरह मरतबे। यानी जब इसको डिवाइड कीजिएगा तो रिमाइंडर एक बचेगा। कितना बचेगा रिमाइंडर, एक। और एक पे कुछ भी पावर हो तो एक ही होता है। जब इसको डिवाइड कीजिएगा तो एक बचेगा, और एक पे पंचानवे है तो एक ही ना होगा, यानी इसका वैल्यू कितना आ गया, एक आ गया। यानी 233 पे पावर आपका कितना आ गया, एक आ गया। जब मुझे unit digit निकालना है तो हम unit digit को ही पकड़ेंगे, और तीन पर पावर एक कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। आई बात समझ में? यानी इसका unit digit कितना होगा, तीन होगा। अब एक क्वेश्चन से तो काम होने वाला नहीं है, हम एक दो और एग्जाम्पल देंगे तो आपको क्लियर होगा कि आखिर किस तरह का एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आई बात समझ में? जैसे हम यहाँ पे दे दें बत्तीस पे पावर सपोज तैतीस और तैतीस और इस पे पावर कितना दे दिए, चौंतीस। इस क्वेश्चन का unit digit पूछेगा कि बताइए इसका unit digit कितना होगा। तो मैंने क्या बोला कि जब पावर पे पावर हो जाए, ये टाइप फर्स्ट है, ये टाइप कितना है, फर्स्ट। ऐसा टाइप जिसमें रिमाइंडर एक बचे, इसमें सब में देखिएगा जो आपको हम टाइप बताएंगे रिमाइंडर एक बचेगा। आप जो पावर लिए उस पावर को पकड़ लीजिए और इसमें चार से, कितना से डिवाइड कीजिएगा? चार से डिवाइड कीजिएगा। आई बात समझ में? जब चार से डिवाइड कीजिएगा तो चार अठे कितना हो जाएगा? बत्तीस। कितना होगा? बत्तीस होगा। तो एक रिमाइंडर बचेगा, यहाँ रिमाइंडर कितना बचेगा? एक बचेगा। यानी यहाँ पे रिमाइंडर जब एक बचा तो इसका पावर कितना हो जाएगा? एक। जैसे इसको डिवाइड किए एक, एक पे पावर कितना हो गया? चौंतीस, अब बटा में चार, यानी एक ही ना होगा। इसका रिमाइंडर कितना होगा? एक होगा। हम यहाँ रिमाइंडर के फॉर्म में लिख रहे हैं, आई बात समझ में, शेषफल के फॉर्म में। अगर मैं पूछूं कि इसका unit digit क्या होगा तो आप खुद सोचिए, बत्तीस और इसका वैल्यू कितना आ गया? वन। जब unit digit निकालिएगा तो इसका यूनिट नंबर क्या है, unit digit क्या है? टू है। और टू पर पावर वन कितना होता है? टू होता है। आई बात समझ में कि नहीं? उम्मीद है कि ये बात आपको समझ में आया होगा कि किस तरह से हम लोग इसका unit digit निकाल रहे हैं। एक दो और क्वेश्चन देख लीजिए। जैसे मैं यहाँ पे क्वेश्चन दे दूं सेवन थ्री सिक्स और इस पे पावर दे दे कुछ भी पैंतीस और यहाँ पे चालीस दे दे। अब इसका पूछे कि unit digit क्या होगा, तो इसका unit digit तो मुझे निकालना भी नहीं है, ये ऐसे ही आंसर होगा। इसका unit digit सिक्स होगा। आप कहिएगा कैसे? सारे क्वेश्चन को उसी तरह से नहीं बनाएंगे। आप हमेशा याद रखिएगा जीरो एक आ, उसके बाद पाँच और छः का unit digit कुछ भी पावर हो, कुछ भी, इसका unit digit, digit जो होते हैं नो चेंज होते हैं। फर्स्ट टाइम से ही आपको हम बता रहे हैं। यहाँ पे unit digit कितना है? सिक्स। सिक्स पे कुछ भी पावर दे देंगे, इसका unit digit कितना होगा? सिक्स। तो मैं बस ऐसा ही एक क्वेश्चन बता दिए, किसके लिए? जीरो एक पाँच छः के लिए। लेकिन इसके बाद जो भी क्वेश्चन आएंगे उनको आपको सॉल्व करना पड़ेगा। जैसे मैं यहाँ पे क्वेश्चन दे दूँ, सपोज नौ सौ मान लीजिए यहाँ पे चौबीस दे दिए और ब्रैकेट नहीं देंगे। मान लीजिए इस पे क्वेश्चन दे दे हम सपोज पैंतालीस और इस पे पावर दे दिए पचास। आई बात समझ में? पैंतालीस पे पावर कितना दे दिए? पचास दे दिए। इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। जब इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा तो पावर को ले लीजिए पैंतालीस और इस पे पावर कितना दे दीजिए? पचास। और इसमें कितना से भाग लगाइए? चार से। जब चार से भाग लगाइएगा तो कितना मरतबे कटेगा? ग्यारह मरतबे। रिमाइंडर कितना बच जाएगा? एक बच जाएगा। जब रिमाइंडर एक बचा तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका वैल्यू? एक पे पावर कितना? पचास और बटा में चार, यानी इसका रिमाइंडर कितना आएगा? एक ही आएगा। रिमाइंडर थ्योरम, ऐसे भी आप रिमाइंडर थ्योरम नहीं भी पढ़े तो ये समझ में आ रही होगी कि एक पर पावर पचास है और नीचे चार है तो रिमाइंडर तो एक ही बचेगा। अब हम बोले कि इसका unit digit क्या होगा, तो जरा सोचिए, unit digit मतलब यूनिट नंबर लेंगे तो चार पे पावर कितना हो जाएगा आपका? एक, यानी इसका unit digit कितना होगा? चार होगा। उम्मीद है कि इस तरह का क्वेश्चन अगर आपका एग्जामिनेशन में आएगा तो आप आसानी से बना सकते हैं। टाइप फर्स्ट का कंसेप्ट क्लियर हुआ। जब रिमाइंडर कितना बचेगा? एक बचेगा। कैसे एक बचेगा? तो आपको चार से डिवाइड करना है। अगला टाइप देखिए, टाइप सेकंड पे आते हैं। टाइप कौन सा आते हैं? सेकंड पे। अब टाइप ऐसा आएगा, टाइप हम चेंज कर रहे हैं, रिमाइंडर एक ना बचकर रिमाइंडर कुछ और आएगा और उस क्वेश्चन को आपको बनाना है। जैसे मैं दे दूं बत्तीस, पैंतीस और यहाँ पे छत्तीस दे दिए।
अब हम कहें कि बताइए इसका unit digit क्या होगा, तो कैसे सॉल्व करेंगे? तरीका वही रहेगा, पावर को पकड़ लेंगे। अब इसको चार से डिवाइड कीजिए, चार से डिवाइड कीजिएगा तो चार अट्ठे बत्तीस होगा, बत्तीस होगा तो यहाँ रिमाइंडर तीन बचेगा, तीन बचेगा। अब तीन पे पावर छत्तीस करना बड़ी थोड़ा टफ हो जाता है, टफ हो जाता है कि नहीं, क्योंकि तीन पे पावर छत्तीस। तो ऐसा हम करते हैं, रिमाइंडर थ्योरम में बताए थे कि जब आपको ज़्यादा पावर आ जाए, मतलब तीन तो काफ़ी है क्योंकि तीन पे पावर छत्तीस काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा, तो हम लोग माइनस में जाते हैं और वहाँ से रिमाइंडर निकालते हैं। तो अगर हम चार से यहाँ भाग दे तो चार नवा छत्तीस, एक ज़्यादा हो गया, एक ज़्यादा हो गया यानी माइनस एक हो गया। कहने का मतलब यहाँ माइनस एक पे पावर कितना हो गया छत्तीस, अब बटा में कितना आ गया चार। माइनस पे ये क्या है आपका, ये आपका इवन नंबर है, तो माइनस को क्या कर देगा प्लस, जब प्लस करेगा तो इसका रिमाइंडर कितना हो जाएगा एक हो जाएगा। जब एक हो जाएगा तो बत्तीस पे पावर, ये पूरे पावर का वैल्यू कितना हो गया वन हो गया। अब मैं कहूँ कि इसका unit digit, तो unit digit को यानी टू पकड़ लीजिए, टू पर पावर वन कितना हो जाता है टू हो जाता है। आई बस समझ में, उम्मीद है कि ये बात आपको समझ में आया होगा कि इस तरह का क्वेश्चन आपको कैसे बनाना है। चलिए एक और क्वेश्चन इस पे देखते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे क्वेश्चन दे दिए कुछ भी, मान लीजिए हम यहाँ पे दे दिए तीन सौ सतहत्तर, तीन सौ सतहत्तर, इस पे पावर मान लीजिए हम यहाँ पे दे दिए चौवालीस और यहाँ पे दे दिए पैंतालीस। इस क्वेश्चन को आपको बनाना है कि ये क्वेश्चन कैसे बनेगा, unit digit निकालना है। क्या निकालना है, unit digit. इसका unit digit कितना आ गया टू, इसका unit digit निकालना है कि इसका unit digit कितना होगा। तो ध्यान से समझिए, पहले पावर को ले लीजिए और इस पर क्या कर दीजिए पैंतालीस, और इसमें कितना से डिवाइड कीजिए चार से, ठीक है। ये चार तो पूरा पूरी कर जाएगा, चौवालीस मत लीजिए, दूसरा लीजिए। हम सब टाइप पहले टाइप वाइज हम बता रहे हैं, ऐसे ये भी क्वेश्चन सही है, बट जो हम आपको टाइप बताना चाह रहे हैं उस टाइप के अकॉर्डिंग हम इस क्वेश्चन को चेंज कर देते हैं। तो मान लीजिए हम यहाँ पे दे दिए सपोज सैंतालीस दे दिए, क्या दे दिए सैंतालीस, हम यहाँ पे क्या दे दिए सैंतालीस दे दिए। अब जब सैंतालीस देंगे तो रिमाइंडर यहाँ पे तीन बचेगा, मुझे तीन में तो जाना नहीं, तीन पे पावर काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा, तो हम बारह मरतबा लगेगा बरचौक अड़तालीस, तो रिमाइंडर कितना बच जाएगा माइनस वन। आई बात समझ में? रिमाइंडर थ्योरम में आप लोग पढ़े होंगे, नहीं पढ़े हैं तो इस बात को समझना कोई भारी चीज़ है नहीं। ये कैसे हम कर रहे हैं, चार में सैंतालीस से भाग लगाइएगा तो बारह मरतबे जब लगेगा तो कितना यहाँ बचेगा माइनस वन बचेगा कि नहीं बचेगा, ठीक है। और अगर कोई इसी को सैंतालीस को ग्यारह मरतबे लगा रहा है तो यहाँ रिमाइंडर कितना बच जाएगा तीन। जब यहाँ तीन बचेगा तो फिर तीन पे पावर पैंतालीस बचेगा, काफी बड़ा हो जाएगा। तो बड़ा को छोटा करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, ऐसा बात जो बच्चे रिमाइंडर थ्योरम पढ़े होंगे उनको और इजी लग रहा होगा। ऐसे क्वेश्चन को बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, माइनस में जाते हैं। जब माइनस में यहाँ पे जाएंगे, जरा ध्यान से समझिएगा, तो माइनस वन पे पैंतालीस आ गया, और बटा में क्या है? चार। तो यहाँ पे माइनस पे इवन नंबर था तो प्लस हो गया, बट यहाँ पे क्या है आपका? ऑड नंबर, तो यहाँ पे रिमाइंडर क्या आएगा? माइनस में, और रिमाइंडर तो माइनस होता नहीं है। तो यहाँ पे रिमाइंडर निकालने के लिए क्या करते हैं, जिससे डिवाइड करते हैं उसमें से ये घटा देते हैं, तो कितना आ गया? तीन आ गया। यानी ये होल पावर का मतलब क्या हो गया आपका? पावर तीन। कितना हो गया? पावर तीन। ये जो पावर है, पावर मिलकर क्या हो गया, ये कट छट कर क्या आ गया? तीन आ गया। अब मुझे unit digit निकालना है, तो unit digit, digit निकालने के लिए यूनिट नंबर लेंगे, तो यूनिट नंबर कितना है? सेवन है, और सेवन पर पावर थ्री कितना होता है? तीन सौ तैंतालीस होता है कि नहीं होता है? अब इसका unit digit कितना हो गया? तीन हो गया। आई बात समझ में? तो इसका unit digit कितना जाएगा आपका? तीन जाएगा। कितना जाएगा? तीन जाएगा। उम्मीद है कि ये भी बात आपको आसानी से समझ में आ रहा होगा। दो टाइप हुआ, इस पर एक दो और क्वेश्चन ले लेते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे एक क्वेश्चन दे दिए, सपोज कोई ऐसा भी दे देते हैं, ऐसे मान लीजिए हम यहाँ पे सपोज ट्वेंटी नाइन दे दिए और इस पे पावर हम यहाँ पे मान लीजिए पचपन दे दिए, क्या दे दिए? पचपन, यहाँ पे दे दिए पचपन और इस पे पावर दे दिए नाइन्टी नाइन, क्या दे दिए? नाइन्टी नाइन दे दिए। अब फिर पावर को छोटा कीजिए, तो पावर को छोटा करने के लिए हम लोग कितना से भाग देंगे? फोर से। फिर फोर से हम भाग देंगे तो तेरह चौका बावन, तीन शेष बचेगा। अभी अब ऐसा शेष, ऐसा रिमाइंडर वाला बता रहे हैं जिसका रिमाइंडर माइनस एक बचे या तीन बचे। आपको शुरू में ही बताया हम चार टाइप बताएंगे। पहला टाइप क्या था? एक रिमाइंडर वाला। अब क्या बता रहे हैं? माइनस एक, और माइनस एक को ही चेंज करते हैं तो किसमें चला जाता है? तीन में चला जाता है। आई बस समझ में। फिर हम रिमाइंडर बताएंगे दो के लिए, फिर रिमाइंडर जीरो, और जीरो को ही हम लोग किसके रूप में चेंज करते हैं? चार के रूप में। इसके पहले ही बताया है कि अगर रिमाइंडर जीरो बचेगा तो उसका मतलब आप क्या समझिएगा? चार, क्योंकि चार के बाद क्या होते हैं? रिपीटेशन होते हैं। तो यहाँ पे इसको जब बनाइएगा तो माइनस एक आ जाएगा, चौदह चौका छप्पन, एक ज्यादा हो गया था माइनस एक। यहाँ पे क्या आ गया आपका? माइनस एक पे पावर निन्यानवे आ गया और नीचे क्या हो गया? चार। तो इसका फाइनल अगर आप रिमाइंडर निकालिएगा, यहाँ पे इसका वैल्यू रिमाइंडर के फॉर्म में कितना आया? माइनस वन आया। जब फाइनल रिमाइंडर निकालिएगा तो चार में से एक जाएगा, कितना बचेगा? तीन। अब मुझे unit digit निकालना है, तो unit digit निकालिएगा तो आप यूनिट नंबर लीजिए, ना हो तो एक बार पहले दिखा दीजिए, ट्वेंटी नाइन पे पावर तीन। अगर मुझे unit digit निकालना है तो यूनिट नंबर को उठा लीजिए, नाइन पे पावर कितना? तीन। नौ को तीन बार कीजिएगा सात सौ उनतीस आएगा। तो बताइए इसका unit digit कितना हो गया? नाइन आ गया। Unit digit कितना आ गया? नाइन आ गया। उम्मीद है कि इस बात को समझ रहे होंगे। एक और क्वेश्चन ले लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पे हम क्वेश्चन दे दिए तीन दो चार पाँच सात, इतना बड़ा क्वेश्चन दे दिए और इस पे हम पावर दे दिए सपोज यहाँ पे उनसठ दे दिए और यहाँ पे मान लीजिए 500 दे दिए। अब हम कहें कि इसका unit digit क्या होगा, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे पावर को कम करेंगे। 59 पे पावर कितना 500 और बटा में कितना 4, यहाँ पे कितना बचेगा माइनस वन, पंद्रह चौका साठ, एक ज़्यादा है तो माइनस वन, यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस वन पे 500 बटा में कितना हो जाएगा चार, माइनस पर ये इवन नंबर है तो माइनस को प्लस कर देगा, यानी यहाँ पे रिमाइंडर कितना आ जाएगा आपका वन आ जाएगा, रिमाइंडर कितना आ जाएगा वन। अब यहाँ पे पावर पूरा हटकर इस पे पावर कितना दे देंगे एक। अब यहाँ से हम पूछे कि इसका unit digit कितना होगा तो सेवन होगा। अब बताइए टाइप टू समझ में आया कि नहीं? तो पावर वाला दिख रहा है, पावर पे पावर रहेगा तो आप इस क्वेश्चन को कैसे बनाइएगा आप आसानी से समझ गए होंगे। अब हम लोग टाइप थर्ड में जाते हैं। टाइप किसमें जाते हैं, थर्ड में। अब हम लोग टाइप थर्ड में जाते हैं। ऐसे क्वेश्चन पे बात करेंगे जिसका शेषफल दो के फॉर्म में बचे। कितना के फॉर्म में बचे आपको, शेषफल दो के फॉर्म में बचे। जब दो का आपका शेषफल समझ में आ जाएगा तो लास्ट में हम लोग जीरो का हम लोग बात करेंगे कि जीरो वाला क्वेश्चन कैसे बनेगा। आई बात समझ में? चलिए तो हम लोग दो का बात कर लेते हैं। अब चलिए ध्यान से समझिएगा। सपोज हम कोई सा भी क्वेश्चन यहाँ पे दे दिए, आई बात समझ में? जैसे हम यहाँ पे संतानवे बावन और यहाँ पे बावन ना देकर हम यहाँ पे चौवन कर देते हैं, चौवन और यहाँ पे क्या दे दिए बिरासी। अब ऐसे क्वेश्चन को मुझे बनाना है कि वाकई में इसका आंसर क्या होगा। आई बात समझ में? अब यहाँ पे ध्यान देना होगा कि ऐसे क्वेश्चन को हम लोग कैसे बनाएंगे, तो जरा ध्यान दीजिएगा। पहले हम लोग क्या करेंगे, पावर को कम करेंगे और बटा में कितना, चार से डिवाइड करेंगे। कितना से डिवाइड करेंगे, अब हम लोग यहाँ पे चार से डिवाइड करेंगे कि वाकई में इसका आंसर क्या होगा। अब सोच कर बताइए कि इसका आंसर क्या हो सकता है। अब जरा ध्यान दीजिएगा, जब ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि थोड़ा अलग टाइप का लगेगा लेकिन उसी टाइप में आएंगे, जैसे चौवन है तो जब इसको चार से भाग दीजिएगा तो दो आएगा, तिरचौ का बावन, दो रिमाइंडर बच गया, दो पे पावर कितना आ गया बिरासी और बटा में कितना अभी भी चार है, क्या है आपका चार है। और मुझे बताना है कि इसका unit digit क्या है। अभी दो रिमाइंडर बचा और अभी ये इसको काटे तो दो बचा, अभी क्या है आपका बिरासी है। अब इसको भी आपको काटना है कि कैसे होगा। आई बात समझ में? तो जरा सोचिए, यहाँ दो पर कितना है बिरासी है, तो दो पर बिरासी है तो फिर इसको भी कम करेंगे, इस पावर को भी क्या करना है कम करना है। तो जरा सोचिए, फिर अगर आप इसको चार से डिवाइड कीजिएगा, फिर से इसको डिवाइड कीजिए ऐसे क्वेश्चन में, तो कितना मरते कटेगा बीस मरतबे, बीस मरतबे कटेगा, रिमाइंडर कितना बच जाएगा तो दो, तो फाइनली इसका रिमाइंडर कितना बचेगा दो पर पावर दो, यानी यहाँ पर कितना बच गया चार। यानी इस पूरे पावर को हम सिंप्लीफाई किए तो वैल्यू कितना आ गया आपका चार आ गया। कितना आ गया आपका चार आ गया। ये बात को आप समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? आसानी से समझ गए रहे होंगे।
अब हम फाइनल पूछे कि इसका unit digit क्या होगा। तो ये सारा पावर जब हम इसको सिंप्लीफाई किए तो चार आ गया, तो unit digit निकालिएगा तो यूनिट नंबर पकड़िए, सात पे पावर कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। सात पे पावर कितना हो जाएगा, चार। अब सात पे पावर जब चार आ गया तो सात को कितना बार गुना कीजिएगा, चार बार। लेकिन आपको एक हम फॉर्मूला बताए थे कि अगर ऑड पे पावर चार रहे और फिर इवन पे पावर चार रहे, जब ऑड पे पावर चार रहता है तो हमेशा unit digit कितना आता है, वन, और इवन पे पावर चार रहता है तो unit digit कितना होता है, छः। लेकिन इसमें कितने अंक छोड़कर, चार, एक, जीरो, पाँच और छः को छोड़कर। याद होगा हम पिछले क्लास में इस बात को बताए हुए हैं। इसके पिछले वाला जो आपका क्वेश्चन था, क्वेश्चन पे भी इस बात को हम बताए हुए हैं और पहले भी इस बात को हम बताए हुए हैं कि इस क्वेश्चन को जब भी आपको बनाना है तो आप हमेशा याद रखिएगा कि एक जीरो पाँच छः को छोड़ दीजिएगा, इसका कंसेप्ट इसमें मत लगाइए ऑड वाला। अब यहाँ सात पे पावर चार आ गया तो ऑड पे पावर चार है तो इसका unit digit कितने के बराबर होंगे, वन। तो अगर मैं बात करूं कि इसका unit digit किसके बराबर है तो वन के बराबर है। उम्मीद है कि ये बात आपको समझ में आया होगा। चलिए एक और क्वेश्चन पे बात करते हैं और इस कंसेप्ट को हम समझते हैं कि आखिर ये क्वेश्चन बना कैसे। अब जरा देखिए, सपोज हम कोई सा भी एक ऐसा ही क्वेश्चन हम ले लेते हैं, जैसे मान लीजिए सैतालीस, अंठावन और यहाँ पे उनसठ ले लीजिए। इस क्वेश्चन को बनाना है तो सबसे पहले क्या करेंगे, पावर को छोटा करेंगे। कितना से डिवाइड करके, चार से। कितना से, चार से हम इसको डिवाइड करके हम क्या करेंगे, पावर को छोटा करेंगे। यहाँ पे हो गया नाइन। तो सबसे पहले इसको चार से भाग दीजिए, चार से भाग दीजिएगा तो कितना आएगा, चौदह चौका छप्पन, दो बचेगा। दो पे पावर कितना आ गया, फिर से उनसठ आ गया। दो पे पावर कितना हो गया, उनसठ। फिर हम इसमें किससे डिवाइड करेंगे, चार से डिवाइड करेंगे। फिर इसको हम किससे डिवाइड करेंगे, चार से डिवाइड करेंगे। जब चार से डिवाइड कीजिएगा इसको तो कितना चलेगा, चौदह चौका छप्पन, पंद्रह चौका साठ। यानी आप इसको चार से डिवाइड कीजिएगा उनसठ को, तो यहाँ पे रिमाइंडर कितना बच जाएगा, तीन बच जाएगा। कितना बच जाएगा, तीन। और नीचे क्या बच गया, ये तो तीन से यहाँ पे पावर तीन हो गया। एक मिनट फिर से समझिए, यहाँ दो पर पावर कितना बच गया, उनसठ बच गया। अब जरा सोचिए, दो पर पावर जब उनसठ बचा तो यहाँ पे फिर चार से डिवाइड कीजिएगा। जब चार से फिर डिवाइड कीजिएगा यहाँ पे, तो याद रखिएगा चार से जब यहाँ पे डिवाइड कीजिएगा उनसठ में, तो चार एकम चार, एक कितना अर्थ लगेगा, चार चौका सोलह, कितना रिमाइंडर बच गया आपका, तीन बच गया। कितना बच गया यहाँ पे, अभी भी रिमाइंडर कितना बच गया, तीन बच गया। तो यहाँ पे दो पर पावर कितना हो जाएगा, अभी भी रिमाइंडर कितना बच गया आपका, तीन बच गया। दो पे पावर तीन, और दो पे पावर तीन है, इसका मतलब क्या, आठ। कितना हो गया आपका, आठ हो गया। दो पे पावर तीन का मतलब ये और रिमाइंडर छोटा हो गया, कितना हो गया, आठ हो गया। अब जरा देखिए इस पूरे नंबर पर यहाँ पे कितना बच गया, आठ बच गया। कितना बच गया, आठ। अब यहाँ पे जब आठ बच गया तो यहाँ पे आठ में जब आप डिवाइड कीजिएगा, अभी भी पावर ज़्यादा है, जब यहाँ पे आप इसको डिवाइड कीजिएगा फिर से चार से, तो यहाँ पे रिमाइंडर कितना बच जाएगा, दो बचेगा, दो मरते कटे, रिमाइंडर कितना बच जाएगा, सॉरी जीरो बचेगा। कितना बच जाएगा, जीरो। और जीरो के लिए हमेशा हम लोग क्या देते हैं, चार देते हैं। जीरो के लिए हमेशा क्या देते हैं हम लोग, चार। फिर इसको चार से डिवाइड कीजिएगा तो कितना बच जाएगा, चार बचेगा। और यहाँ पे जब unit digit निकालना है तो सात पे पावर कितने हो जाएंगे, चार हो जाएंगे। और unit digit पे और डिजिट पे जब इवन पावर होता है तो इसका unit digit हमेशा कितना होता है आपका, यहाँ पे देखिए ऑड पे पावर क्या, इवन। देखिए यहाँ पे ऑड पे पावर क्या है आपका, चार है, सॉरी ऑड पे पावर कितना है, चार है। तो इसका रिमाइंडर unit digit कितना बचेगा, वन बचेगा। unit digit कितना बचेगा आपको, वन। फिर से इस क्वेश्चन को बताते हैं तब आपको क्लियर होगा, क्योंकि ये थोड़ा लेंदी टाइप है, फिर से बताते हैं। चलिए इस क्वेश्चन को बनाना है। सबसे पहले क्या करेंगे, अंठावन पे पावर जो उनसठ है इसमें चार से डिवाइड कीजिए। चार से जब डिवाइड कीजिएगा तो दो पर पावर कितना बचेगा, उनसठ। इसको हम डिवाइड करेंगे तो दो रिमाइंडर बचेगा, और दो बाई कितना हो गया, दो पे पावर उनसठ बटा में कितना हो गया, चार हो गया। फिर चार से जब डिवाइड कीजिएगा तो आपको यहाँ पे क्या बचेगा, पावर तीन बचेगा। आप माइनस में भी जा सकते हैं लेकिन यहाँ प्लस में ही जाइए तो कितना हो जाएगा, टू पर पावर थ्री बचेगा। क्या बचेगा, चार से इसमें डिवाइड कीजिएगा, पंद्रह चौका साठ ज़्यादा हो जाएगा, चौदह चौका छप्पन, तीन बचेगा। और टू पर पावर थ्री का मतलब क्या हो जाता है, आठ, यानी ये होल पावर खत्म होकर सैंतालीस पे पावर कितना बच गया, आठ बच गया। अब आठ में चार से डिवाइड कीजिएगा तो ये पूरा पूरी कट जाएगा। जब पूरा पूरी यानी रिमाइंडर जीरो बचेगा तो उसको हम लोग पावर क्या समझते हैं, चार। अब मुझे unit digit निकालना है, तो unit digit है तो यूनिट नंबर ले लीजिए, यूनिट नंबर ले लिए और इस पूरे पर पावर कितना दे देंगे, चार। और जब ऑड पे पावर, ऑड पे पावर चार हो या इवन पे पावर चार हो, ऑड पे पावर चार हो या इवन पे पावर चार हो, तो ऑड के लिए हमेशा unit digit किसके बराबर आता है, वन के बराबर आता है। किसके बराबर आता है, वन के बराबर आता है। और अगर इवन रहता तो यहाँ पे क्या हो जाता आपका, सिक्स हो जाता। उम्मीद है कि ये बात आपको आसानी से समझ में आया होगा। चलिए एक और क्वेश्चन पे बात कर लेते हैं, एक ऐसा ही जैसे हम बयालीस और यहाँ पे छप्पन छप्पन और यहाँ पे क्या दे देते हैं? उनसठ, छप्पन या दूसरा कोई नंबर ले लेते हैं। मान लीजिए हम यहाँ पे छियालीस दे दिए और यहाँ पे मान लीजिए कुछ भी दे देते हैं, मान लीजिए हम बिरासी दे देते हैं और इसका unit digit निकालना है। तो सबसे पहले आप पावर को कम कीजिए, तो कितना से डिवाइड कीजिएगा? चार से। जब आप चार से डिवाइड कीजिएगा तो यहाँ क्या मरते कटेगा? ग्यारह चौक चौवालीस, दो, दो पे पावर कितना हो जाएंगे? बिरासी। दो पे पावर कितने हो जाएंगे आपका? बिरासी हो जाएगा। बिरासी हो गया और बटा में कितना हो गया? चार। जब यहाँ फिर से चार में डिवाइड कीजिएगा कितना बच जाएगा? दो पर पावर दो, यानी कितना हो गया? चार। यानी ये जो पूरे पावर है ये सब मिलके क्या हो गया आपका? चार हो गया। ये सब सिंप्लीफाई करके कितना हो गया? चार। अब इसमें चार से डिवाइड कीजिएगा, यहाँ पे क्या बच जाएगा? जीरो। और जब जीरो बचा, जब यहाँ पे जीरो बचा तो जीरो कहने का मतलब क्या? दो पर पावर कितना हो जाएगा? चार, क्योंकि unit digit है। अब बताइए इसका unit digit कितना हो जाएगा? सिक्स, क्योंकि इवन पे पावर कितना है? चार है। तो बताइए टाइप थर्ड आपको समझ में आया कि नहीं? अब एक बात हमेशा याद रखिएगा कि हमेशा जिसमें दो रिमाइंडर बचता है ना, वो हमेशा आपको चार पावर देगा। कितना पावर देगा? चार। आप कोई भी क्वेश्चन अब उठा लीजिए, देखिए एक और क्वेश्चन बताते हैं, कोई सा भी क्वेश्चन, जैसे मान लीजिए सेवेंटी नाइन और यहाँ पे थ्री दे दे, और यहाँ पे हम कोई सा भी क्वेश्चन बासठ दे दे और यहाँ पे तिरपन दे दे, देखते हैं ये बात कितना सही है। तो बासठ है तो बासठ पे पावर तिरपन और इसमें कितना से डिवाइड कीजिए? चार से। जब चार से डिवाइड कीजिएगा तो टू बचेगा, पावर कितने हो जाएंगे? तिरपन हो जाएंगे, और बटा में कितना? चार। अब यहाँ पे तिरछों का बावन, कितना बच गया? दो बच गया। कितना बच गया आपका? दो। चलिए सारे क्वेश्चन में नहीं आ रहा है, लगभग क्वेश्चन में आ जाते हैं। यहाँ पे कितना बच गया आपका? दो बच गया, यानी ये पूरा जो पावर है रिप्लेस होकर दो हो गया। तो सेवन नाइन थ्री और इस पे पावर कितना हो जाएंगे? दो। क्योंकि मुझे unit digit निकालना है तो तीन पे पावर दो कितना हो जाएगा? नाइन। चलिए सारे पावर में नहीं होते हैं, बट मैक्सिमम में आपको कितने आ जाएंगे? पावर चार में जो ये जो आपका रिमाइंडर दो बचता है उसमें पावर कितने आ जाते हैं? चार आ जाते हैं। आई बात समझ में? और चार आएगा, चार क्यों आता है? क्योंकि वहां पर रिमाइंडर कितना बच जाता है? जीरो बच जाता है। और जब जीरो आता है तो हमेशा रिमाइंडर कितने देते हैं? चार ही देते हैं। अब एक लास्ट टाइप, अब कितना, एक लास्ट टाइप पे जाते हैं। लास्ट टाइप जो टाइप नंबर फोर होगा, रिमाइंडर कुछ बचेगा ही नहीं, रिमाइंडर आपका कुछ बचेगा नहीं। उस क्वेश्चन को आप कैसे बनाइएगा यहाँ पे आप ध्यान से समझिएगा। वैसे क्वेश्चन जिसका रिमाइंडर एक भी नहीं बचेगा, रिमाइंडर कितना बचेगा? जीरो बचेगा, लेकिन वैसे क्वेश्चन को भी छोड़ना नहीं है टाइप फोर में। जैसे मैं एक छोटा सा क्वेश्चन दे दूं, सपोज संतानवे बावन और यहाँ पे बिरासी दे दिए। अब इस क्वेश्चन को मुझे बनाना है, कैसे बनाइएगा? तो सबसे पहले पावर को देखिए, इसमें कितना से डिवाइड कीजिएगा, चार से। देखिए ये पूरा पूरी कट जाएगा। पूरा पूरी जब कट जाता है तो इसका मतलब क्या होता है, जब इसका रिमाइंडर आपका क्या आएगा, जीरो, तेरह चौका बावन। तो जब हम यहाँ पे बात करें unit digit का, तो unit digit का मतलब क्या हो जाएगा, संतानवे पर पावर कितना, चार हो जाएंगे। संतानवे पावर कितने हो जाएंगे आपका, चार हो जाएगा। अब यहाँ unit digit निकालना है तो क्या नाइन लेंगे, डायरेक्ट हम तो सात ही लेंगे, बस आपको दिखाने के लिए मैंने संतानवे लिखा। तो जब unit digit निकालिएगा तो सात पे पावर कितने हो जाएंगे, चार, और सात पे पावर चार यहाँ पे क्या आ गया, ऑड पे पावर चार आ गया, और ऑड पे पावर चार रहता है तो unit digit कितने हो जाते हैं मेरे भाई, वन हो जाते हैं। एक और क्वेश्चन, ये सबसे इजी है। एक और क्वेश्चन जैसे सेवन थ्री टू नाइन और यहाँ पे हम फिर से मान लीजिए थ्री दे दिए और यहाँ पे हम दे दिए चौवालीस पे पावर आठ सौ निन्यानवे, हम ऐसा क्वेश्चन दे दिए। तो क्वेश्चन देखकर घबराना नहीं है, पहले पावर को पकड़ लीजिए, forty four eight nine nine, अब बटा में कितने हो जाएंगे, चार। अब इसको जरा डिवाइड कीजिए, डिवाइड कीजिएगा तो पूरा पूरी कट जाएगा, तो पूरा पूरी जब कट जाएगा तो इसका रिमाइंडर कितने आ जाएंगे, जीरो आ जाएंगे। जब जीरो आ गया तो जीरो का मतलब क्या होता है, पूरे पे पावर कितना, चार, पूरे पे पावर कितने हो जाएंगे, चार। चूंकि मुझे unit digit निकालना है तो unit digit को पकड़ लीजिए और यहाँ पे चार दे दीजिए। ऑड पे पावर चार है, ऐसे भी आप गुना कीजिएगा तो इक्यासी आएगा तो एक होगा, नहीं तो डायरेक्ट फॉर्मूला निकालिए कि ऑड पे अगर पावर चार रहता है तो हमेशा unit digit कितना होता है, वन होता है। आई बात समझ में कि नहीं आई? तो बताइए, मैंने आपको टाइप इस तरह का क्वेश्चन चार किस्म का बताया। पहला टाइप कब, जब एक बचेगा। दूसरा टाइप जब माइनस एक, माइनस एक का मतलब क्या होता है, तीन, या माइनस एक का मतलब क्या समझते हैं आप, तीन रिमाइंडर समझते हैं। तीसरा टाइप जब आपका पावर कितना बचेगा, दो, मतलब पावर दो, मतलब कहने का मतलब रिमाइंडर दो बचेगा। और सबसे लास्ट में मैंने क्या बताया, जब जीरो बचेगा, जीरो का मतलब क्या होता है, चार होता है। आई बात समझ में? अब इतना टाइप बताने के बाद एक और टाइप मेरे भाई रह गया, उस टाइप का नाम है फैक्टोरियल। उस टाइप का नाम क्या होगा आपका, फैक्टोरियल होगा। अगला टाइप हम लोग बात करते हैं फैक्टोरियल का, बड़ी ही इंपॉर्टेंट है और इस फैक्टोरियल को आप ध्यान से समझिएगा। आजकल फैक्टोरियल से ही ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये unit digit का लास्ट टॉपिक हो गया, लास्ट टाइप हो गया। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे, एक वीडियो और होंगे इस पर डिपेंडेंट क्वेश्चन का, और उसके बाद हम लोग बात करेंगे डिजिटल सम के बारे में। आई बात समझ में? तो चलिए फैक्टोरियल समझिए। आपको हम सिखाए हुए हैं कहाँ कहाँ फैक्टोरियल आपको पढ़ाए थे, the number of zeros में सिखाए थे, याद होगा फैक्टोरियल। फिर मैंने आपको सिखाया नंबर ऑफ फैक्टर में भी सिखाया था फैक्टोरियल के बारे में। फिर मैंने आपको आ, बताया था रिमाइंडर थ्योरम में भी बताया था आपको, रिमाइंडर थ्योरम में नंबर ऑफ जीरो मतलब शून्यकों की संख्या, नंबर ऑफ फैक्टर गुणनखंडों की संख्या और शेषफल प्रमेय। और आज हम लोग unit digit में भी पढ़ेंगे। फिर हम लोग और कहाँ पढ़ेंगे, जब आपको हम परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन में पढ़ाएंगे, परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन में, फिर आपको हम पढ़ाएंगे प्रोबेबिलिटी में। अभी फैक्टोरियल हर जगह आ जाता है। फैक्टोरियल क्या होते हैं, हर जगह आते हैं, तो फैक्टोरियल से डरना नहीं है। फैक्टोरियल को एकदम आसान भाषा में आपको हम अभी समझाएंगे। अब मान लीजिए फैक्टोरियल को समझने से पहले कुछ वैल्यू याद रखना होगा, ध्यान से समझिएगा। जैसे यहाँ फैक्टोरियल जीरो है, आपको सिखाया है, फिर से बता रहे हैं, फैक्टोरियल जीरो का वैल्यू वन होता है। कैसे होता है, हम पिछले बार भी बोले थे, जब परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन पढ़ाएंगे तो वहाँ पे आपको हम बताएंगे जीरो का वैल्यू वन क्यों होता है। फिर अगर बात करें फैक्टोरियल वन का वैल्यू तो वन, फैक्टोरियल टू कैसे निकलेगा, तो आपको हम बताए थे कि जब भी आप फैक्टोरियल निकालिएगा एक से स्टार्ट करेंगे और जिसका फैक्टोरियल पूछेगा वहां तक जाएंगे। जैसे टू का पूछेगा तो वन गुना टू, इसका वैल्यू कितना आएगा टू। अगर हम फैक्टोरियल थ्री का बात करें तो वन गुना टू गुना थ्री कितने हो जाएंगे सिक्स। अगर फैक्टोरियल चार का बात करें तो एक गुना दो गुना तीन गुना चार। और आपको हम बताए हैं फैक्टोरियल का साइन ऐसे भी होता है, उल्टा आई या ऐसे भी होता है, दोनों फैक्टोरियल का साइन होता है। आप ऐसे भी लिख सकते हैं या ऐसे भी लिख सकते हैं। अब इसको मल्टीप्लाई कीजिए, चार तीन बारह, बारह दूना चौबीस। फिर अगर हम बात करें फैक्टोरियल फाइव का, तो फैक्टोरियल फाइव का क्या होगा, एक गुना दो गुना तीन गुना चार गुना पाँच, तो कितना हो जाएगा, पंचों का बीस या साठ दूना एक सौ बीस। फिर अगर हम बात करें फैक्टोरियल सिक्स का, तो क्या होगा, एक गुना दो गुना तीन गुना चार गुना पाँच गुना छः, तो कितना हो जाएगा, बरछक बहत्तर, सात सौ बीस। फिर अगर हम फैक्टोरियल सात का बात करें, एक गुना दो गुना तीन गुना चार गुना पाँच छः सात, तो कितना हो जाएगा, जीरो सात दूनी चौदह के चार एक सौ उनचास एक पचास, पचास सौ चालीस। जैसे सात सौ बीस आया उसमें सात से मल्टीप्लाई कीजिए कर दिए। हम क्यों ऐसा दिखा रहे हैं अभी आपको समझ में आ जाएगा। अगर बात करें फैक्टोरियल आठ का, एक गुना दो गुना तीन चार पाँच छः सात आठ, इसको जब आप मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आठ से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसमें जीरो और चौका बत्तीस के दो तीन, यहाँ तीन आठ पचे चालीस। फिर अगर हम फैक्टोरियल नौ का बात करें कितना होगा, एक गुना दो गुना तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। जब आप इसमें नौ से मल्टीप्लाई कीजिएगा जीरो, नौ दूना अठारह के आठ एक, नौ तीन सत्ताईस आए एक, अट्ठाईस के आठ दो, नौ चौका छत्तीस। अब फिर अगर आप टेन का निकालते हैं तो वन गुना टू गुना थ्री फोर फाइव सिक्स फिर सेवन, एट, नाइन और टेन। जब इसमें आप टेन से मल्टीप्लाई कीजिएगा six three six two eight eight zero zero. अब एक चीज यहाँ आप गौर कीजिएगा, पाँच के बाद, किसके बाद, पाँच के बाद जितने भी फैक्टोरियल है सबका unit digit जीरो है, देख सकते हैं। यहाँ पे वन का जीरो का वन, वन का वन, टू का टू, थ्री का सिक्स, फोर का फोर है, है ना, फोर। लेकिन फाइव से देखिए जीरो जीरो जीरो, फिर यहाँ देखिए जीरो जीरो और जीरो। यानी आप इससे आसानी से समझ सकते हैं कि फैक्टोरियल में चार के बाद जो भी आएंगे यूनिट प्लेस पे वो हमेशा जीरो आएगा। क्यों जीरो आ रहा है? क्योंकि यहाँ पे पाँच आ गया। और आपको हम बताए थे कि पाँच के साथ अगर इवन एक भी आ जाएगा तो unit digit हमेशा जीरो होता है। और अगर पाँच नहीं है, अगर पाँच है और और है तो उसका unit digit हमेशा फाइव होता है। ये आपको कंसेप्ट बहुत पहले ही unit digit जब स्टार्ट किए थे तो स्टार्टिंग में ही हम बताए हुए थे कि अगर आप फाइव के साथ इवन में मल्टीप्लाई करते हैं तो यूनिट प्लेस क्या आएगा, जीरो। और फाइव के साथ अगर ऑड करते हैं तो यूनिट प्लेस कितना आएगा, आपका फाइव आएगा। तो आपको कम से कम दस तक कंसेप्ट याद रखना होगा। दस तक में आपको चार तक तो बहुत ईजी है, ये सब तरह वैल्यू याद रख लीजिएगा, और अगर याद नहीं है तो मल्टीप्लाई करके आप कर सकते हैं। अब इस पे एक छोटा सा हम क्वेश्चन लेंगे। जैसे मान लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन दे दिया factorial one, factorial two, factorial three, factorial four, factorial five. हम यहाँ पे दे दे डॉट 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 डॉट, हम यहाँ दे दे फैक्टोरियल डेढ़ सौ, और हम बोले कि बताइए इसका unit digit क्या होगा। तो unit digit निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबका वैल्यू निकालिए। वन का क्या होगा, unit digit निकालना है, unit digit ना निकालना है। वन का वन होगा, होगा कि नहीं होगा, होगा। फिर टू का कितना होगा, टू ही होगा। थ्री का कितना होगा, सिक्स होगा। और इसका क्या होगा, चौबीस। और इसके बाद जितने भी unit digit आएंगे सब क्या हो जाएंगे, जीरो के फॉर्म में आ जाएंगे। किसके फॉर्म में, इसके बाद जितने भी हैं वैल्यू सब क्या आ जाएंगे, सब जीरो आ जाएंगे। जितने भी नंबर है सब यहाँ पे क्या आ जाएंगे, जीरो आ जाएंगे। All to all unit digit की जगह पर आपका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो अब इतना दूर को जोड़िए तो दो एक तीन छः तीन नौ और चौबीस और नौ कितना हो जाएगा, तैंतीस। अब हम बोले कि इसका unit digit कितना होगा, तो आप क्या बोलिएगा, थ्री बोलिएगा। उम्मीद है कि यह आपको समझ में आया होगा। छः दो आठ एक नौ तैतीस चार का एक मिनट चौबीस, हाँ, ठीक तो है चौबीस। अब सुनिए ध्यान से समझिएगा। तो यहाँ पे आप एक चीज समझ गए कि एक से लेकर जब हम डेढ़ सौ तक गए तो इसका unit digit कितना आ गया, थ्री आ गया। उम्मीद है कि ये बात आपको समझ में आया होगा, लेकिन इतना पे आपका काम नहीं हो चलेगा। एक दो और एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे मैं यहाँ पे लिख दूँ फैक्टोरियल जीरो, फैक्टोरियल जीरो भी तो हो सकता है, हो सकता है कि नहीं। फिर मैंने यहाँ पे दे दूँ factorial one, factorial two, factorial three, factorial four, और इस तरह से हम डॉट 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 हम यहाँ फैक्टोरियल मान लीजिए पाँच सौ दे दिए, तो क्या सबको निकालेंगे? सबको निकालना तो संभव नहीं है, बस याद कर लेंगे कि चार के बाद यहाँ पे पाँच भी है कि नहीं है, है पाँच, इसके बाद सारा वैल्यू जो होंगे यूनिट प्लेस पे क्या होते हैं, जीरो होते हैं। इसके पहले का काम कीजिए, इसका वन, इसका वन, इसका क्या होता है टू, इसका क्या होता है सिक्स, और इसका क्या होता है चौबीस। चौबीस सौ तीस और चार कितना हो गया, चौंतीस। अब मैं बोलूँ कि इसका unit digit कितना होगा, तो आप क्या बोलिएगा, चार होगा। तो बताइए इस तरह का अगर फैक्टोरियल सीरीज में आ जा रहा है तो आप हमेशा याद रखिएगा कि चार के बाद जो भी आएंगे सबका यूनिट प्लेस क्या होते हैं, जीरो, और उसके पहले जो भी आए उसको जोड़ेंगे और वहां से हम लोग unit digit को क्या कर लेंगे, निकाल लेंगे। अब कुछ और टाइप फैक्टोरियल पे, जैसे मैं यहाँ पे एक क्वेश्चन दे दूं सपोज कि बताइए 120 का unit digit क्या होगा। मान लीजिए हम ऐसा क्वेश्चन दे दिए, अब सिंगल वाला पे बात कीजिए, ऐसा unit digit पूछ दे तो कैसे बनाइएगा, तो क्या करेंगे आप खुद समझिए ध्यान से। 120 है तो क्या आएगा, एक दो तीन चार पाँच, डॉट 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 कहाँ तक जाएगा, 120 तक जाएगा। और आपको हम सिखाए हैं कि किसी भी इवेंट नंबर के साथ, किसी भी इवेंट नंबर के साथ एक भी फाइव आ जाए या फाइव के साथ कोई भी इवेंट नंबर आ जाए, यहाँ देखिए फाइव है और इसके साथ इवेंट नंबर चार भी है, दो भी है, आगे छः भी है, आठ भी है, एक भी फाइव के साथ इवेंट नंबर आ जाए तो उसका unit digit कितना होता है, जीरो होता है। ये बात आपको हम समझाए हैं कि नहीं समझाए। तो बड़ा बड़ा अगर फैक्टोरियल भी आ जाए, जैसे मान लीजिए यहाँ पे बड़ा बड़ा फैक्टोरियल 120, 240, 550 कुछ भी आ जाए और उसका क्वेश्चन में पूछे कि बताइए कि इसका unit digit क्या होगा, तो कैसे बनाइएगा, उम्मीद है कि ये बात समझ गए होंगे। एक और एग्जाम्पल ले लें, जैसे मैं यहाँ पे अंदर लिख दूँ सपोज नौ सौ निन्यानवे दे दूँ और हम पूछे कि इसका unit digit क्या होगा, तब क्या कीजिएगा, इसको समझने के लिए, बस समझाने के लिए, एग्जामिनेशन में तो इसका unit digit डायरेक्ट लिख दीजिएगा जीरो। क्यों, नौ सौ निन्यानवे है तो इसमें एक भी आया है, दो भी आया है, तीन भी आया है, चार भी आया है, पाँच भी आया है, डॉट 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 कहाँ तक गया है, नौ सौ निन्यानवे। यहाँ देखिए पाँच के साथ एक भी आ गया इवेंट तो इसका unit digit कितना हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। तो बताइए फैक्टोरियल में आपने दो तरह का सवाल देखा, एक सिंगल फैक्टोरियल वाला और एक सीरीज फैक्टोरियल वाला। अब फैक्टोरियल का क्वेश्चन पावर में भी होते हैं, किसमें होते हैं, पावर में भी होते हैं। पावर में कैसा क्वेश्चन पूछते हैं जरा ये भी देख लेते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे फैक्टोरियल 116 दे दिए और इस पे पावर 29 दे दिए। अब हम बोले कि इसका फैक्टोरियल क्या होगा, तो बच्चे पता है गलती क्या करते हैं, तुरंत सोचेंगे लास्ट में सिक्स है यूनिट प्लेस पे, बोल देंगे कि unit digit पे क्या हो जाएंगे, सिक्स हो जाएंगे, जो आपका गलत होगा। मैं आपको बताया हूं कि अगर ये 116 अगर ये फैक्टोरियल में नहीं रहता तब आप आसानी से बोल देते कि इसका unit digit कितना होगा, सिक्स होगा। बट यहाँ पे unit digit पे सिक्स तो है, बट ये unit digit क्या है, यहाँ पे जो नंबर है किसमें है, फैक्टोरियल में है। ऐसा नहीं कि विदाउट फैक्टोरियल है। अगर ये विदाउट फैक्टोरियल रहता तो हम बोल देते कि unit digit कितने होंगे, सिक्स होंगे। बट यहाँ पे ये नॉर्मल नहीं है, यहाँ पे फैक्टोरियल है। और एक और बात, इस फैक्टोरियल को इस तरह से भी हम क्वेश्चन लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं। ये नंबर इधर हो जाएगा, इधर 116, ऐसे भी आप लिख सकते हैं, गलत नहीं होगा। चलिए तो हम लोग इस क्वेश्चन पे बात करते हैं कैसे बनेगा। तो जरा सोचिए, अगर ये पावर नहीं रहता तो 116 फैक्टोरियल, चार से जैसे ही ज्यादा फैक्टोरियल आ जाए, चार से जैसे ही ज्यादा फैक्टोरियल हो जाए, उसका यूनिट प्लेस क्या होते हैं, जीरो। और जीरो पे पावर उनतीस रहेगा तो क्या होगा, जीरो। आपको सिखाया भी है, जीरो एक पाँच छः पे कुछ भी पावर रहे इसका यूनिट प्लेस नो चेंज, आपको हम सिखाए हुए हैं। शुरू में ही ये सब बात आपको हम सिखा चुके हैं। अब एक और क्वेश्चन ले ले, सपोज हम यहाँ पे दे दे 323 और यहाँ पे फैक्टोरियल दे दे और इस पे पावर दे दे मान लीजिए पाँच सौ इक्यावन। मैं कहूँ कि इसका unit digit क्या होगा, तो भाई अभी मैंने बताया कि चार फैक्टोरियल से जैसे ही ज़्यादा रहेगा उसका यूनिट प्लेस पे क्या आ जाता है, जीरो, और जीरो पे कुछ भी पावर रहेगा उसका unit digit क्या हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। तो यहाँ से आपको एक कंसेप्ट निकलता है, यहाँ से आपको एक कंसेप्ट निकलता है कि जब भी, मेरी बात ध्यान से समझिएगा, जब भी आपका रूट के यानी फैक्टोरियल, फैक्टोरियल के अंदर कोई भी नंबर रहेगा उस पर कुछ भी पावर दे दीजिए, चार से ज़्यादा, चार से हमेशा ज़्यादा, उसका फैक्टोरियल unit digit का वैल्यू हमेशा क्या आएंगे, जीरो आएंगे। हमेशा unit digit कितने आ जाएंगे, जीरो आ जाएंगे। ये बात समझ में आया कि नहीं? लेकिन इसी को हम उल्टा कर दें। उल्टा करने का मतलब जैसे मैं यहाँ तीन पे पावर कोई फैक्टोरियल में नंबर डाल दूं और इस क्वेश्चन को बनाना है कि इसका यूनिट प्लेस क्या होगा। अभी क्या था, इसके पहले क्या था कि फैक्टोरियल पे पावर था, अब क्या करेगा, कोई नंबर पे पावर में फैक्टोरियल दे देगा। इस क्वेश्चन को आपको बनाना है कि इसको आप कैसे बनाइएगा। अब जरा ध्यान देंगे, इस क्वेश्चन को बनाने के लिए मेरी बातों को ध्यान से समझिएगा। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे कुछ भी पावर दे देते हैं, मान लीजिए हम यहाँ पे 79 दे दिए, क्या दे दिए? सेवेंटी नाइन दे दिए। और हम बोले कि बताइए इसका फैक्टोरियल में पावर अगर दिया हुआ है यहाँ पे यूनिट प्लेस क्या होगा, इसको आप कैसे बनाइएगा। अब बताइए इसको आप कैसे बनाइएगा, ये बात आपको ध्यान से समझना है। तो जरा ध्यान दीजिए, इस पे पावर कितना है आपका? 79 है। जब यहाँ पे 79 है तो अभी मैंने सिखाया कोई भी फैक्टोरियल चार से, कोई भी फैक्टोरियल चार से ज़्यादा रहे, कोई भी फैक्टोरियल अगर चार से ज़्यादा रहे तो उसका यूनिट प्लेस पे क्या वैल्यू आते हैं? जीरो आते हैं। आते हैं कि नहीं आते हैं? आते हैं। तो जब ये पावर आपका 79 है तो 100 परसेंट ये चार से तो जरूर कटेगा, कटेगा कि नहीं? यहाँ पे ये 79 है तो ये वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, डॉट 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 फोर भी होगा, फाइव भी होगा, इस तरह से डॉट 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 कहाँ गया? 79। और अगर इसमें आप चार से भाग लगाइएगा तो ये पूरा पूरा कट के रिमाइंडर कितना दे देगा? जीरो दे देगा। आई बात समझ में? तो यहाँ पे जो फैक्टोरियल है और ये पावर में है, तो इस फैक्टोरियल जो भी पावर रहता है, आपको हम सिखाए हुए हैं, जो भी पावर रहता है उसमें चार से डिवाइड करेंगे। तो जब इसमें आप 79 में चार से डिवाइड कीजिएगा तो इसका रिमाइंडर कितना आ जाएगा? पूरे होल पावर का कितना आ जाएगा? जीरो आ जाएगा। और जीरो का मतलब क्या होता है? चार होता है। जीरो का मतलब क्या होता है? चार होता है unit digit में। और ये तीन पर पावर जब चार आ गया तो ऑड पे पावर क्या आ गया? चार आ गया। ऑड पे पावर चार होता है मेरे भाई, तो unit digit कितने हो जाते हैं? वन हो जाते हैं। या ऐसे भी तीन पे पावर चार का मतलब क्या समझते हैं? थ्री गुना थ्री गुना थ्री गुना थ्री कितना हो जाएगा? तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, तिया कितना? इक्यासी। तो यूनिट प्लेस पे कितना आ गया आपका? वन आ गया। आई बस समझ में, समझ में आया कि नहीं? अब एक और हम क्वेश्चन दे दें, सपोज कोई भी क्वेश्चन दे देते हैं, मान लीजिए 25 पे पावर हम यहाँ पे उनचास दे दिए, इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो ये तो आप जान गए, कोई भी बेस पे पावर में फैक्टोरियल है, कोई भी बेस में फैक्टोरियल में पावर है, तो आप क्या कीजिएगा, इसका मतलब क्या समझिएगा? जीरो। इसका मतलब क्या समझिएगा आप? हमेशा जीरो, क्योंकि ये तो फोर से कटेगा, ये किससे कटेगा? फोर से कटेगा। और जब फोर से कटेगा तो रिमाइंडर कितना आ गया? जीरो। और जीरो का मतलब क्या होता है? पावर चार। अब यहाँ पे यूनिट लेना है तो यूनिट के लिए हम लोग क्या ले लेंगे? फाइव। फाइव पे पावर क्या हो गया? चार। और फाइव के लिए तो पावर में कोई चेंजिंग नहीं होता, unit digit में तो कोई चेंजिंग नहीं होता है, इसका unit digit कितना हो जाएंगे? फाइव हो जाएंगे। उम्मीद है कि ये बात आप समझे होंगे। अगला क्वेश्चन, जैसे मैं दे दिया हूँ वहाँ पे सेवन नाइन नाइन दे दिए और इस पे पावर दे दिए, मान लीजिए फैक्टोरियल बीस। जब फैक्टोरियल बीस दिए तो चार से तो कटेगा, रिमाइंडर कितना हो गया? जीरो। जीरो रिमाइंडर के लिए हम लोग क्या दे देंगे? चार। अब हमको unit digit निकालना है, यहाँ से यूनिट नंबर को उठाइए और यहाँ पे चार दीजिए। ऑड पे पावर चार है, तो जब ऑड पे पावर चार है तो इसका unit digit कितने हो जाएंगे? आपका वन हो जाएंगे।
उम्मीद है कि इस तरह का क्वेश्चन आप बड़ी ही आसानी से बना सकते हैं। कुछ और बात कर लेते हैं, जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे क्वेश्चन दे दिए कुछ भी, 125 पे पावर 19 और यहाँ पे दे दिए सपोज 133 पे पावर यहाँ पे 20 दे दिए। मैं कहूँ इसका यूनिट प्लेस क्या होगा, इस क्वेश्चन को आपको बनाना है। तो ये 19 है तो पावर क्या समझेंगे, चार, चार हो गया। और ऐसे भी पाँच पे कुछ भी पावर है तो पाँच ही होगा, लेकिन बस आपको समझाने के लिए पाँच पे पावर चार, और यहाँ ये भी कटेगा तीन, तीन पे पावर कितना हो जाएगा चार। इसका क्या वैल्यू होंगे, पाँच होंगे unit digit, और इसका क्या होंगे एक, तो छः। यही ना आपका unit digit हो गया। समझ में आया कि नहीं आया? एक और क्वेश्चन ले लेते हैं। सपोज हम यहाँ पे ले ले 63 पे पावर फैक्टोरियल 29 ले ले, और यहाँ पे हम दे दिए, कुछ भी दे सकते हैं, यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिए, यहाँ पे मल्टीप्लाई, और मान लीजिए यहाँ पे एक और दे दिए सिक्सटी नाइन पे पावर मान लीजिए थर्टी दे दिए, तो इसका मतलब जीरो, इसका मतलब जीरो, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा पावर फोर, यूनिट प्लेस ही ले लेते हैं और यहाँ पे फोर ले लेते हैं। ये ऑड पे पावर चार है तो एक ऑड पे पावर चार एक है, तो कितना आ गया दो, यही ना आपका unit digit हुआ। तो बताइए आपका फैक्टोरियल वाला, फैक्टोरियल हम कितने तरह का बताएं, एक बताएं सीरीज में, एक बताएं सिंगल में। जरा देखिए आपको हम कितना टाइप बताएं फैक्टोरियल में, एक बताएं सीरीज में, एक बताएं सिंगल में रहेगा इस तरह से क्वेश्चन, इस तरह से सिंगल में रहेगा, एक रहेगा कि फैक्टोरियल पे पावर रहेगा, किस पे रहेगा, फैक्टोरियल पे पावर रहेगा, और एक बताएं कि कोई नंबर पे क्या रहेगा, फैक्टोरियल होगा। हमने आपको ये चार किस्म का क्वेश्चन बताया आपको यूनिट प्लेस पे। आपको उम्मीद है कि आप लोगों को unit digit का सारा कंसेप्ट आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा। अगले क्लास में इस पे डिपेंडेंट जो आज मैंने बताया इस पे क्वेश्चन लेकर आएंगे जो प्रीवियस एग्जामिनेशन कंपटीशन के एग्जामिनेशन में पूछे गए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपको अगर पसंद आ रही है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों में और कमेंट कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, नमस्कार।